नमस्कार दोस्तों, किताबी कीड़ा के नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आप लोगों ने एक खबर देखी होगी, पिछले दो तीन दिन से यह खबर चल रही है कि बिहार के एक आईपीएस अफसर ने अपने दोस्त से पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को फ़ोन करवाया ताकि उन पर चल रहा मुकदमा ख़त्म किया जा सके। उस अफसर पर शराब माफिया से मिलकर काम करने का आरोप था। इस एपिसोड में हम जिस किताब की चर्चा करने जा रहे हैं वो इसी विषय पर आधारित है। किताब का नाम है झूम। इसके लेखक हैं अनुरंजन झा। यह किताब नई किताब प्रकाशन से छपी है। इसका दाम है एक सौ पचास रुपया। किताब के बारे में आगे बात करने से पहले हम देश में और बिहार में शराब पीने से जुड़े जो आंकड़े हैं उन पर एक नज़र डालते हैं। साल 2020 के दिसंबर में नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की एक रिपोर्ट आई थी। उसमें देश के अलग-अलग हिस्सों में शराब पीने के बारे में जानकारी थी। उस जानकारी के अनुसार देश में जो 15 साल से ऊपर के पुरुष हैं या महिला हैं, उनमें करीब 22% पुरुष शराब का सेवन करते हैं और करीब 1% महिलाएं शराब का सेवन करती हैं। देश में सबसे अधिक शराब गोवा में पी जाती है, वहाँ पे उनसठ प्रतिशत लोग शराब पीते हैं। अरुणाचल में सत्तावन प्रतिशत लोग शराब पीते हैं और तेलंगाना में 50% लोग शराब पीते हैं। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में आठ दशमलव सात प्रतिशत, राजस्थान में ग्यारह प्रतिशत, महाराष्ट्र में तेरह दशमलव नौ प्रतिशत और उत्तर प्रदेश में चौदह दशमलव नौ प्रतिशत लोग शराब पीते हैं। अब हम उस राज्य के बारे में बात करेंगे जिसके ऊपर यह किताब आधारित है, झूम। बिहार में जो पंद्रह साल से ऊपर की उम्र के पुरुष हैं उनमें साढ़े पंद्रह प्रतिशत लोग शराब पीते हैं। ये 2020 का आंकड़ा है। इससे पहले 2015 में जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट आई थी उसमें भी बिहार में शराब पीने वालों का जो प्रतिशत था वो करीब करीब 15 के आसपास ही था। तो ये है बिहार की ज़मीनी सच्चाई। रोचक बात है कि बिहार के अलावा गुजरात में भी शराबबंदी है, नागालैंड में भी शराबबंदी है और बहुत पहले से है। गुजरात में शराबबंदी के बावजूद पाँच दशमलव आठ प्रतिशत लोग शराब पीते हैं। नागालैंड में शराबबंदी के बावजूद इकतीस प्रतिशत से ज़्यादा लोग शराब पीते हैं। तक आपको साफ हो चुका होगा कि शराबबंदी से बिहार में शराब पीने के मामले में कोई कमी नहीं आई है। और इस किताब में जो आंकड़े दिए हुए हैं या जो ब्यौरा दिया हुआ है और एक पूरी कहानी दी हुई है एक आईपीएस के माध्यम से और दो तीन शराब कारोबारियों के माध्यम से यह पूरी कहानी बताई गई है कि कैसे बिहार में शराब की बिक्री का क्या-क्या असर हो रहा है। शराब की बंदी आप लोगों को पता होगा nitish kumar ने अप्रैल 2016 में लागू की। 10 साल की जेल की सज़ा उन्होंने तय की इस प्रावधान के अंदर। अनुरंजन झा ने किताब में बताया है कि 2004-5 में बिहार में शराब से सरकार को 500 करोड़ रुपए का राजस्व मिलता था। आपको याद होगा कि उसी समय nitish kumar सरकार में आए, मुख्यमंत्री बने। nitish kumar पर किताब के अनुसार आरोप है कि उन्होंने शराब के जो लाइसेंस हैं, जो दुकानें हैं, उन, उनको खोलने में बहुत तेज़ी ला दी और उनकी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़वा दी, जिसका नतीजा यह हुआ कि 2005 में जो 500 करोड़ रुपए की का राजस्व मिलता था सरकार को, वो 2015 में बढ़कर 4000 करोड़ रुपया का राजस्व हो गया, यानी आठ गुना बढ़ोतरी हो गई। लेकिन जब यह बढ़ोतरी हो गई तो nitish kumar को लगा कि शराब पीने से काफ़ी नुकसान हो रहा है और उनको आ, समाजवादी आदर्श भी याद आए कि शराब बंदी होनी चाहिए राज्य में। तो उन्होंने चुनाव के दौरान यह घोषणा की कि वो सत्ता में आए तो शराबबंदी कर देंगे, और जब वो सत्ता में आए तो सचमुच उन्होंने शराबबंदी कर दी और अप्रैल 2016 से यह लागू हो गई। अब अनुरंजन झा की किताब में है जो आंकड़े दिए हुए हैं उनके हिसाब से 2021 तक, यह किताब 2021 में छपी है, जाहिर है कि ये एक साल पहले के आंकड़े हैं। अभी बिहार में 15 से 18 हज़ार करोड़ रुपए का शराब का कारोबार है। अब फ़र्क सिर्फ इतना है कि पहले शराब का जो कारोबार होता था उसका राजस्व सरकार को मिलता था, यानी 2015 में 4000 करोड़ रुपया सरकार को मिल रहा था शराब के राजस्व से। लेकिन अब वो जो पैसा है और जो बढ़ गया है काफ़ी, इनके हिसाब से पंद्रह हज़ार के करोड़ के आसपास चला गया है, वो पैसा अब शराब माफिया के जेब में जाता है। शराब माफिया का जो तंत्र है उसमें कौन-कौन शामिल है, इसको जानने के लिए आपको यह किताब पढ़नी पड़ेगी। हम थोड़ा सा सरसरी तौर पे आपको बताएंगे। nitish kumar मिशनरी मोड में शराब के खिलाफ लगे हुए हैं, तो उसका क्या नतीजा हुआ यह भी किताब में बताया गया है। हम थोड़ा सा एक झलक आपको दिखलाते हैं कि 5 अप्रैल 2016 से 31 मार्च 2020 के बीच बिहार में दो लाख संतानवे हजार मामले शराब से जुड़े केसेस में दर्ज किए गए। इनमें दो लाख लोगों से ज़्यादा लोगों की गिरफ्तारियां हुई। अनुरंजन झा के अनुसार चार साल में करीब सत्तर लाख लीटर शराब जब्त की गई, यानी हर मिनट में चार लीटर शराब बरामद हुई। हर दस मिनट में एक व्यक्ति शराब से जुड़े केस में गिरफ्तार हुआ और इसमें 500 से ज़्यादा पुलिसकर्मी शराब कारोबार से जुड़े होने या उनको मदद करने के आरोप में उन पर कार्रवाई हुई। इनमें से जैसा कि हमने शुरू में ही बताया कि आईपीएस साहब के ऊपर केस था और उसके अलावा छप्पन लोग ऐसे थे कि जिन पे गंभीर मामले थे तो उनको तुरंत बर्खास्त कर दिया गया, बाकी लोगों पे अनुशासनात्मक कार्रवाई की गई। किताब के अनुसार शराब जो शराबबंदी से पहले जो बिहार में जो शराब सौ रुपये की बिक रही थी वो शराब तीन सौ से पाँच सौ रुपये में बिकने लगी, क्योंकि ब्लैक में बिक रही है और बेचने वाला भी रिस्क लेकर बेच रहा है। जब शराबबंदी लागू हुई तो उसके बाद से एक अंडरग्राउंड नेटवर्क बन गया शराब बेचने वालों का और उसके कारोबार से अलग-अलग जो उसकी भूमिकाएं हैं उनको निभाने वालों का। शराबबंदी के और भी केसेस दुनिया में अगर देखे जाएं तो ज़्यादातर जगहों पे उन्होंने अपराध को बहुत बढ़ावा दिया है। जैसे कि अमेरिका में 1920 में शराबबंदी लागू हुई तो George Romeis, Al Capone, Meyer Lansky, Charles Luciano जैसे माफिया वहाँ पे खड़े हो गए और जिन्होंने पुलिस व्यवस्था को ही भ्रष्ट कर दिया। किताब के ब्लर्ब में संजीव के झा ने ये जानकारी दी है। जब अमेरिकी सरकार को इसका एहसास हुआ कि जो शराब का अवैध कारोबार है वो अंदर ही अंदर सिस्टम को खोखला कर रहा है, तो उसने 1933 में उस पर से पाबंदी हटा दी। अगर आप इस किताब को पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि पुलिस की गाड़ी में शराब तस्करी हो रही है, एंबुलेंस में शराब तस्करी हो रही है। आपको याद होगा कि एक भाजपा नेता के सांसद कोटे से दान दी गई एंबुलेंस में भी शराब पकड़ी गई थी। किताब में दिया गया है कि एक एसडीएम के गाड़ी से शराब पकड़ी गई। तो इस तरह के आप तमाम केसेस पाएंगे, यानी इस पूरे शराब के कारोबार में जो करीब पंद्रह हज़ार करोड़ का कारोबार बता रहे हैं अनुरंजन झा, उसमें ये पूरा तंत्र शामिल है। किताब में इसका ब्यौरा नहीं दिया गया है कि नेता तंत्र जो है विभिन्न पार्टियों के, वो इसमें कितना शामिल है, लेकिन बाकी जो लोग हैं, अधिकारी और अन्य वर्ग जो हैं, वो इसमें किस तरह से शामिल हैं, इसके बारे में आप जान पाएंगे किताब में। और जो शराब माफिया है वो कानूनी नुक्ताचीनी में भी कितना माहिर है, इसके बारे में भी इस किताब में आपको पता चलेगा। पटना हाई कोर्ट ने शराबबंदी के मामलों से जुड़े चौरासी अभियुक्तों को इस आधार पर रिहाई दे दी कि उनके पास जो शराब बरामद हुई थी उसकी पुलिस ने वैज्ञानिक ढंग से परीक्षण नहीं कराया कि वह शराब ही है या कुछ और है। शराब माफिया के पास जब पैसा आ रहा है तो उसकी ताकत बढ़ रही है, तो उसका असर किताब के अनुसार दूसरे ऐसे कारोबार पर भी पड़ रहा है, जैसे कि ट्रकों की लूट हो या अन्य तरह की गोलीबारी हो। किताब की शुरुआत ही इस कहानी से होती है कि अनुरंजन झा के घर पे गोली चल गई और बाद में जब जांच हुई तो उनको पुलिस की तरफ से यह कहा गया कि यह मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस है, यानी गोली चलानी किसी और पे थी, उनके शूटर ने गोली गलती से पत्रकार के घर पर चला दी और पुलिस ने उनको इशारा किया कि मामले को रफा दफा कर दीजिए, ये गलती का मामला है, कोई आपको निशाना नहीं बनाना चाहता। शराबबंदी में अपराध की कमी में कितना योगदान है, यह 2019 का इन्होंने हवाला दिया है अनुरंजन झा ने कि राष्ट्रीय गोष्ठी हुई थी शराबबंदी और अपराध पे, तो उसके अनुसार बिहार में शराबबंदी के बाद से अपराधों में कोई कमी नहीं आई है। किताब में एक और बहुत रोचक बात है जिसका जिक्र करना ज़रूरी है इस चर्चा में कि बिहार के चूहे बहुत चर्चा में रहते हैं और वो काफ़ी एंटी इस्टेब्लिशमेंट चूहे हैं। पटना हाई कोर्ट ने शराबबंदी में जब्त की गई शराब को नष्ट करने का जब आदेश दिया तो पुलिस प्रमुख ने जब इसकी तस्दीक शुरू की कि भाई कितनी कितनी शराब कहाँ कहाँ मौजूद है, तो पता चला कि 9 लाख लीटर शराब जो है गायब है। फिर पुलिस ने कोर्ट को बताया कि ये जो शराब थी 9 लाख लीटर वो चूहे पी गए, इसलिए वो वहाँ मौके पे माल गोदाम में नहीं मौजूद हैं। लेकिन ये चूहे, ये पहला काम नहीं है जो बिहार के चूहों ने किया हो सरकार के खिलाफ। किताब के अनुसार इससे पहले 2017 में बिहार में जब बाढ़ आई थी तो कई नदियों पे बने बांध टूट गए थे। जब ये बांध टूट गए तो सरकार ने कहा कि चूहों ने बांध को अंदर ही अंदर खोखला कर दिया था, इस कारण से ऊपर से पता नहीं चल रहा था और जब बाढ़ आई तो ये बांध टूट गए।
फिर 2019 में बिहार में एक टीचर भर्ती घोटाले का आरोप लगा। वह मामला भी कोर्ट में गया। कोर्ट ने कहा कि भाई सभी जितने भी लोग चयनित हुए हैं उन सब की डिग्रियों की जांच की जाए कि किन किन लोगों ने फर्जी डिग्री के आधार पर नौकरी पाई है। तो साढ़े तीन लाख टीचरों में से करीब डेढ़ लाख पर यह आरोप था कि फर्जी डिग्री है उनकी। जब सरकार के पास पहुंचा कोर्ट का आदेश तो सरकार ने जवाब दिया कि जो फाइलें थीं जिनमें इन लोगों की डिग्रियां रखी हुई थी वो फाइलें चूहे कुतर गए, इसलिए सरकार उनकी फिर से जांच नहीं कर सकती। तो आप देख रहे हैं कि बिहार में जो कुछ भी चल रहा है उसमें चूहे तक सरकार के खिलाफ लगे हुए हैं। अब हम बात करते हैं उस पहलू की जो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिहार में जो शराबबंदी का मामला है वो दो तीन दलों के बीच का भी मामला बन जाता है, क्योंकि वहाँ पे तीन जो बड़ी पार्टियाँ हैं, राजद है, जदयू और भाजपा है, वो तीनों बदल बदल के पिछले तीस साल में सत्ता में रही हैं। किताब में इस बात का जिक्र है कि tejashwi yadav जब विपक्ष में थे तो उन्होंने यह बयान दिया था कि nitish kumar के राज में शराबबंदी है, लेकिन शराब पीना रुका नहीं है। अब tejashwi yadav nitish kumar के साथ सरकार में है। उसके पहले करीब चौदह साल तक nitish kumar और भाजपा की मिलीजुली सरकार रही, उससे पहले राजद की सरकार रही। तो बिहार में तीस साल से इन तीन दलों के नेतृत्व में ही सरकार चल रही है और आपस में अदल बदल होती रहती है। और जब पाला बदल जाता है तो आरोप लगाने वाले का चेहरा बदल जाता है, लेकिन ज़मीन का जो यथार्थ है वह नहीं बदलता है। सरकार के ऊपर यह आरोप जब बढ़ गया कि जो शराब से जुड़े मामले हैं, जैसा कि आपने देखा कि करीब पौने तीन लाख मामले हैं, तो उनका दबाव बढ़ने लगा। तो सरकार ने समाधान के तौर पे चौहत्तर विशेष अदालतों के गठन का आदेश दिया, जिनमें सिर्फ शराब से जुड़े मामलों की सुनवाई होगी। यानी आप समझ सकते हैं कि एक बहुत बड़ा संसाधन जो है सिर्फ और सिर्फ nitish kumar के एक दिमागी खलल पे खर्च होगा कि शराबबंदी लागू होगी। nitish kumar के ताज़ा बयानों से ऐसा लगता नहीं है कि वो हाल फिलहाल शराबबंदी को ख़त्म करने जा रहे हैं। शराब बिकनी भी बंद होती नहीं दिख रही है। तो अब यह भविष्य के गर्भ में है कि बिहार में शराबबंदी और शराब बिक्री से मिला जुला जो कारोबार है वो बड़ा होता जा रहा है, उसका राज्य के भविष्य पे क्या असर होगा। अभी तक के हालात जानने के लिए आप यह किताब पढ़ सकते हैं। इस बार इतना ही, शेष फिर कभी। नमस्कार।